नमस्कार, मैं चेनाराम महला,असिस्टेंट प्रोफ़ेसर राजनीति विज्ञान, राजकीय बांगड़ महाविद्यालय Didwana से। भारतीय राजव्यवस्था के अंतर्गत आज हम मूल अधिकारों के बारे में चर्चा कर रहे हैं। मूल अधिकार, उनका अर्थ और भारतीय संविधान में कहाँ पर इनकी स्थिति है, उसके बारे में आज हम चर्चा कर रहे हैं। सबसे पहले देखते हैं मूल अधिकार और इसका अर्थ। वे अधिकार जो व्यक्ति के जीवन के लिए मौलिक तथा अनिवार्य होने के कारण ये मौलिक हैं और अनिवार्य भी हैं, इनको संविधान द्वारा नागरिकों को प्रदान किए जाते हैं और जिन अधिकारों में राज्य द्वारा भी हस्तक्षेप नहीं किया जा सकता, मूल अधिकार कहलाते हैं। तो ये अधिकार व्यक्ति के जीवन के लिए मौलिक हैं, अनिवार्य हैं और संविधान द्वारा नागरिकों को प्रदान किए जाते हैं और इन अधिकारों में राज्य द्वारा भी हस्तक्षेप नहीं किया जा सकता है, इन्हें मूल अधिकार कहते हैं। मूल अधिकार या मौलिक अधिकार व्यक्ति के सर्वांगीण विकास के लिए आवश्यक होते हैं, इसलिए इन्हें संविधान का संरक्षण प्राप्त होता है। वहीं बात करें हम मानव अधिकार व मूल अधिकार में अंतर की, तो मानव अधिकार में मानव होने के नाते संपूर्ण विश्व में उन अधिकारों की मान मांग की जाती है जो जीवन जीने के लिए आवश्यक है और इनका संविधान में उल्लेख होना आवश्यक नहीं है। तो मानव अधिकार विस्तृत होते हैं, संपूर्ण विश्व में मानव होने के नाते वो मांग की जाती है कि उन्हें मानव होने के नाते अधिकार प्रदान किए जाएं। वहीं मूल अधिकार एक राज्य के नागरिकों के द्वारा उस राज्य के नागरिक होने के नाते अपने सर्वांगीण विकास के लिए मौलिक और अनिवार्य होने के कारण मांग की जाती है और उन्हें संविधान में स्थान दिया जाता है। मानव अधिकारों में मानव अधिकारों को संविधान में उल्लेख होना आवश्यक नहीं है। मूल अधिकारों का उल्लेख सर्वप्रथम हम देखें तो ब्रिटेन से मिलता है। ब्रिटेन में 1215 के मैग्ना कार्टा के द्वारा नागरिकों को कुछ अधिकार दिए गए थे। भारत में सर्वप्रथम मूल अधिकारों की मांग 1928 में प्रकाशित नेहरू रिपोर्ट में सामने आती है। भारतीय संविधान में मूल अधिकारों का जो प्रावधान है वो संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से प्रेरित है। हमारे संविधान में मूल रूप से सात मूल अधिकारों को स्थान दिया गया था, लेकिन चौवालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संपत्ति के मौलिक अधिकार को कानूनी अधिकार बना दिया गया। अब केवल छह मूल अधिकार रह गए हैं। तो जो संपत्ति का मूल अधिकार था उसे राज्य के विकास में बाधा आने के कारण उसे मूल अधिकार की श्रेणी से हटा करके अब उसे जो है कानूनी अधिकार बना दिया गया है। अब केवल छह मूल अधिकार रह गए हैं। बात करें भारतीय संविधान में इनको कहाँ स्थान दिया गया है, तो भारतीय संविधान में मूल अधिकार, संविधान में मूल अधिकारों का उल्लेख भाग तीन में किया गया है, अनुच्छेद 12 से 35 तक।
अनुच्छेद 12 में मूल अधिकारों के बारे में बताया गया है, इनकी परिभाषा के बारे में बताया गया है, इनके क्या मूल अधिकारों का स्वरूप है उसके बारे में बताया गया है। अनुच्छेद 13 में बताया गया है कि राज्य कोई ऐसा कानून नहीं बनाएगा जिससे मूल अधिकारों का हनन होता है। तो राज्य कोई ऐसा कानून नहीं बनाएगा जिससे कि मूल अधिकारों का हनन होता है। यह है संविधान के अनुच्छेद 13 में बताया गया है। अब बात करें जो छह मूल अधिकार दिए गए हैं उनमें सर्वप्रथम समता या समानता का अधिकार, इनका उल्लेख किया गया है अनुच्छेद 14 से लेकर 18 तक। प्रथम देखें इसके अंतर्गत तो वह है राज्य, भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष क्षमता से या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा, अनुच्छेद 14। तो विधि के समक्ष समानता की बात है, क्षमता की जो बात है वो ब्रिटेन से लिया गया है और विधियों के समान संरक्षण की जो बात है वो लिया गया है अमेरिका से। विधि के समक्ष क्षमता एक नकारात्मक संकल्पना है, ये इंग्लैंड से ली गई है। किसी भी व्यक्ति को जन्म या मत के आधार पर कोई विशेष अधिकार नहीं होंगे और सभी वर्ग समान रूप से सामान्य विधि के अधीन होंगे। इसे कहा गया है विधियों का जो है विधि के समक्ष क्षमता, और सभी वर्ग समान रूप से सामान्य विधि के अधीन होंगे। विधियों का समान संरक्षण जो दूसरी अवधारणा है, एक सकारात्मक संकल्पना है, यह अमेरिका के संविधान से ली गई है। इसका अर्थ है समान परिस्थितियों में क्षमता का व्यवहार किया जाएगा। तो राज्य, भारत के राज्य क्षेत्र में किसी व्यक्ति को विधि के समक्ष क्षमता या विधियों के समान संरक्षण से वंचित नहीं करेगा, अनुच्छेद 14। दूसरा देखें इसी में क्षमता के अधिकारों के अंतर्गत, तो वह है धर्म, मूल, वंश, जाति, लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद का प्रतिषेध, अनुच्छेद 15। तो राज्य धर्म, जाति, मूल, वंश या जन्म स्थान के आधार पर दुकानों, सार्वजनिक भोजनालयों, होटलों और सार्वजनिक मनोरंजन के स्थानों में प्रवेश, राज्य निधि से पोषित या साधारण जनता के प्रयोग के लिए समर्पित कुओं, तालाबों, स्नान घाटों, सड़कों और सार्वजनिक समागम के स्थानों के उपयोग के संबंध में विभेद नहीं करेगा। लेकिन सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े हुए नागरिकों के किसी वर्ग की उन्नति के लिए कोई विशेष उपबंध कर सकेगा। तो समानता की बात कही गई है कि विभेद का निषेध किया गया है इसमें। तो सार्वजनिक स्थानों की बात हो, दुकानों की बात हो, भोजनालयों की बात हो या फिर तालाब की बात हो, तो ऐसी समस्या आ, पूर्व के सालों में देखने को मिलती थी, जब जाति या धर्म या कह सकते हैं लिंग या जन्म स्थान के आधार पर विभेद किया जाता था तो उसको निषिद्ध करने के लिए, उसको रोकने के लिए ये व्यवस्था समानता की की गई। लेकिन सामाजिक और शैक्षिक दृष्टि से पिछड़े हुए नागरिकों के लिए राज्य विशेष व्यवस्था कर सकेगा, ये इसमें बताया गया है। तीसरा देखें तो लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता, अनुच्छेद 16। राज्य के अधीन किसी पद पर नियोजन या नियुक्ति से संबंधित विषयों में सभी नागरिकों के लिए अवसर की क्षमता होगी। कोई नागरिक केवल धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, उद्भव, जन्म स्थान, निवास या इनमें से किसी के आधार पर राज्य के अधीन किसी नियोजन या पद के संबंध में अपात्र नहीं होगा या उसमें विभेद नहीं किया जाएगा। तो ये विभेद से मना करता है, अपात्र इस आधार पर नहीं होगा कि उसका जन्म कहाँ हुआ है या उसका धर्म कौन सा है या उसकी जाति कौन सी है। लेकिन सरकार पिछड़े हुए नागरिक जो हैं कि किसी वर्ग के पक्ष में जिनका प्रतिनिधित्व राज्य की राय में, राज्य के अधीन सेवाओं में पर्याप्त नहीं है, नियुक्तियों या पदों के लिए आरक्षण कर सकते। तो जो आरक्षण की व्यवस्था की गई है वंचित वर्गों के लिए, एस सी एस टी के लिए, वो इसी के तहत अनुच्छेद 16 के जो अपवाद स्वरूप वो मानी जाती है। इसमें अवसरों की समानता की बात की गई है, तो जाति, धर्म, लिंग या उद्भव के आधार पर भेद नहीं किया जाएगा, लेकिन राज्य द्वारा इन वर्गों के उत्थान के लिए विशेष व्यवस्था की जा सकती है। चौथा देखें इसमें तो अस्पृश्यता का अंत, छुआछूत का अंत करना, अनुच्छेद 17। अस्पृश्यता का अंत किया जाता है और उसका किसी भी रूप में आचरण निषिद्ध किया जाता है। संसद को यह प्राधिकार दिया गया है कि वह विधि द्वारा इस अपराध के लिए दंड विहित करे, दंड की व्यवस्था करे। इस शक्ति के प्रयोग में संसद ने अस्पृश्यता अपराध अधिनियम 1955 अधिनियमित किया था और अब उसको वापस संशोधन कर दिया गया है। संशोधन के बाद अब यह सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 हो गया है। तो अस्पृश्यता का अंत करना। पांचवी जो बात है इसमें क्षमता के अधिकारों के अंतर्गत वो है उपाधियों का अंत करना, उपाधियों का निषेध करना। अनुच्छेद 18। राज्य सेना या विद्या संबंधी सम्मान के अलावा और कोई उपाधि प्रदान नहीं करेगा। भारत का कोई नागरिक किसी विदेशी राज्य से कोई उपाधि स्वीकार नहीं करेगा। कोई व्यक्ति जो राज्य के अधीन लाभ या विश्वास के पद पर है, राष्ट्रपति की सहमति के बिना कोई विदेशी राज्य से उपाधि धारण नहीं करेगा। राज्य को सामाजिक सेवा के लिए कोई सम्मान या पुरस्कार देने से इससे रोका नहीं गया है, लेकिन इस सम्मान का उपाधि के रूप में अपने नाम के साथ जोड़कर उपयोग उपयोग नहीं किया जा सकता। अपने नाम के साथ में उपाधियाँ नहीं जोड़ी जा सकती, जैसे भारत रत्न, पद्म विभूषण, पद्म भूषण या पद्म श्री आदि जो उपाधियाँ हैं जो प्रदान की जाती है, उनको अपने नाम के साथ में नहीं जोड़ा जा सकता। इसी के साथ में ये जो सम्मान दिए जाते हैं पद्म पुरस्कार या भारत रत्न, ये असाधारण सेवाओं के लिए प्रदान किए जाते हैं, ये प्रतिषेध के अंतर्गत नहीं आते। तो उपाधियों का निषेध करना, तो ये था क्षमता का अधिकार, पहला जो मूल अधिकार था वो। दूसरा, स्वतंत्रता का अधिकार, अनुच्छेद 19 से लेकर के 22 तक, यह स्वतंत्रता का अधिकार है। प्रथम देखिए इसके अंतर्गत तो सभी नागरिकों को वाक स्वातंत्र्य और अभिव्यक्ति स्वातंत्र्य का अधिकार, शांतिपूर्वक और निरायुध सम्मेलन का अधिकार, संगम या संघ बनाने का अधिकार, भारत के राज्य क्षेत्र में सर्वत्र अबाध संचरण करने का अधिकार, भारत के राज्य क्षेत्र में किसी भाग में निवास करने या उसमें बस जाने का अधिकार, और चय जो था वो संपत्ति अर्जित करने का जब था अधिकार था और उसको विलोपित कर दिया गया है। और छह, कोई वृत्ति, उपजीविका, व्यापार या कारोबार करने का अधिकार उन्नीस सौ उन्नीस जो अधिकार अनुच्छेद 19 है उसके तहत छह प्रकार की स्वतंत्रता दी गई है। वाक स्वातंत्र्य अभिव्यक्ति की, दूसरा शांतिपूर्ण सम्मेलन करने की, तीसरा संघ बनाने की, चौथी जो है इसमें राज्य क्षेत्र में कहीं भी सर्वत्र अबाध संचरण की, पांचवी जो स्वतंत्रता है निवास करने की या बस जाने की, और छठी है व्यापार करने की अधिकार देना। तो ये स्वतंत्रताएँ अनुच्छेद 19 के तहत दी गई है। लेकिन इन सब स्वतंत्रता पर राज्य द्वारा निर्बंधन भी लगाए गए हैं। ये निर्बंधन युक्ति युक्त होने चाहिए, तो ठोस कारण होने चाहिए जिनकी वजह से इन पर प्रतिबंध लगाए जाते हैं। अर्थात राज्य द्वारा लोक व्यवस्था, मानहानि, न्यायालय अवमान, भारत की प्रभुता और अखंडता के हित में इन पर सीमाएँ लगाई जा सकती हैं, इनको कह सकते हैं कि संक्षिप्त किया जा सकता है। तो ये था अनुच्छेद 19। दूसरा अनुच्छेद 20, अपराध के लिए दो सिद्धि के संबंध में संरक्षण। किसी व्यक्ति को उस समय तक अपराधी नहीं ठहराया जा सकता जब तक कि उसने उस समय लागू किसी कानून का उल्लंघन न किया हो। किसी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए केवल एक ही बार दंड दिया जा सकता है। किसी व्यक्ति को अपराध में स्वयं को फंसाने के लिए विवश नहीं किया जा सकता। किसी अपराध के लिए अभियुक्त किसी व्यक्ति को स्वयं अपने विरुद्ध साक्षी होने के लिए बाध्य नहीं किया जा सकता। तो अपराध के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण की बात अनुच्छेद 20 में की गई है। उसको स्वयं के खिलाफ में गवाही देने के लिए विवश नहीं किया जा सकता और एक ही अपराध के लिए एक ही बार उसको दंड दिया जा सकता है और उस समय लागू अगर किसी कानून का उल्लंघन किया है तभी उसको दंड दिया जा सकता है। यह था अनुच्छेद 20। तीसरा देखें, प्राण एवं दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण अनुच्छेद 21 के तहत। किसी व्यक्ति को उसके प्राण या दैहिक स्वतंत्रता से विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया के द्वारा ही वंचित किया जाएगा। ये जो लाइन आई, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया से ही किसी व्यक्ति को प्राण या दैहिक स्वतंत्रता से वंचित किया जाएगा, अन्यथा नहीं। अमेरिका में विधि की उचित प्रक्रिया शब्द काम में लिया गया है और यहाँ पे विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, तो विधि की उचित प्रक्रिया से उसमें सरकारें मनमर्जी कर सकती थी, लेकिन यहाँ पे जापान से प्रेरित विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया काम में ली गई। अनुच्छेद 19 और 21 के बीच कोई विभाजन नहीं है। अनुच्छेद 21 में दैहिक स्वतंत्रता अत्यंत विस्तारवान है। इनमें से कुछ जो प्रावधान है उनको अनुच्छेद 19 में सम्मिलित किया गया है अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता के तहत। उच्चतम न्यायालय ने जीवन को और अधिक सार्थक रहने योग्य बनाने के लिए अनुच्छेद 21 में अनेक अधिकार जो हैं वो इसमें शामिल किए हैं और अधिक निकाल दिए हैं, उन्होंने शामिल कर लिए हैं। उन्होंने जब अनुच्छेद 21 की व्याख्या करते हुए और भी कई ऐसे अधिकार इसमें शामिल किए हैं, जैसे जीविका का अधिकार, अच्छे पर्यावरण का अधिकार, अच्छे स्वास्थ्य का अधिकार, खुले में विचरण का अधिकार, विदेश जाने का अधिकार, विधिक सहायता का अधिकार, हथकड़ी डाले जाने के विरुद्ध अधिकार, सूचना का अधिकार, सम्मान का अधिकार, ध्वनि प्रदूषण से स्वतंत्रता का अधिकार। छियासीवें संविधान संशोधन द्वारा छः से चौदह वर्ष की आयु के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का अधिकार भी इसमें जोड़ दिया गया है। तो ये विभिन्न अधिकार जो है वो अनुच्छेद 21 में शामिल कर लिए गए हैं समय समय पर। चौथा देखें इसी में, तो वह है बंदीकरण की अवस्था में, बंदीकरण की अवस्था में संरक्षण अनुच्छेद 22। किसी भी व्यक्ति को, किसी भी व्यक्ति को उसका अपराध बताए बिना बंदी गृह में नहीं रखा जा सकता। बंदी बनाए गए व्यक्ति को अपने वकील से परामर्श करने का अधिकार होगा। बंदी बनाए गए व्यक्तियों को 24 घंटे के अंदर निकटतम न्यायाधीश के समक्ष उपस्थित करना भी आवश्यक है। यह जो अधिकार है वो दो तरह के या दो प्रकार के व्यक्तियों को प्राप्त नहीं है। शत्रु देश के निवासियों को प्रथम और दूसरा निवारक निरोध अधिनियम के तहत बंदी बनाए गए व्यक्तियों को। तो 24 घंटे के अंदर उनको निकटतम न्यायाधीश के समक्ष उपस्थित करना आवश्यक है और बिना अपराध बताए उसको बंदी गृह में नहीं रखा जा सकता। लेकिन इसके दो अपवाद हैं, शत्रु देश के निवासी हो या निवारक निरोध के अधिनियम के तहत किसी को बंदी बनाया गया हो तो उनके लिए आवश्यक नहीं है उनको ये छूट मिलना। निवारक निरोध का उद्देश्य किसी व्यक्ति को अपराध करने से रोकना है। अतः निवारक निरोध का अर्थ किसी व्यक्ति को बिना किसी न्यायिक प्रक्रिया के, बिना किसी अपराध किए जाने से पूर्व नज़रबंद करना है। यह सामान्य काल और संकट काल दोनों में प्रभावी रहता है। यह एक प्रकार की सुरक्षात्मक व्यवस्था है जिसके तहत किसी व्यक्ति को इस प्रत्याशा में गिरफ्तार किया जाता है कि उसके संभावित कृत्यों से राज्य की सुरक्षा, सार्वजनिक व्यवस्था को बनाए रखने तथा समुदाय के लिए आवश्यक वस्तुओं की आपूर्ति में बाधा उत्पन्न हो सकती है। इसके तहत किसी भी व्यक्ति को अधिकतम दो माह के लिए गिरफ्तार किया जा सकता है। ये चौवालीसवें संविधान संशोधन में शामिल किया गया है। तो ये था दूसरा मौलिक अधिकार। अब आते हैं तीसरा जो मौलिक अधिकार है वो है शोषण के विरुद्ध अधिकार। इसके तहत अनुच्छेद तेईस व चौबीस दो अधिकार इसमें अनुच्छेद इसमें शामिल हैं। प्रथम लेते हैं बेगार का अंत, अनुच्छेद तेईस। मानव का दुर्व्यवहार और बेगार तथा इसी प्रकार का अन्य बलात् श्रम प्रतिषिद्ध किया जाता है और इस उपबंध का कोई भी उल्लंघन अपराध होगा जो विधि के अनुसार दंडनीय होगा। तो बेगार प्रथा जो पुराने समय में चली आ रही थी उसको यहाँ पे निषिद्ध किया गया है, उसको यहाँ पे मनाही दी गई है, उसके विरुद्ध स्वतंत्रता दी गई है, उसके विरुद्ध अधिकार दिया गया है। दूसरा इसी का भाग देखें तो वो है कारखानों आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिषेध, अनुच्छेद 24। तो बालकों पर जो अत्याचार हो रहे थे उसके यहाँ पे खिलाफत करने के लिए अनुच्छेद 24 में व्यवस्था की गई है शोषण के विरुद्ध अधिकार के तहत। चौदह वर्ष से कम आयु के किसी बालक को किसी कारखाने या खान में या अन्य किसी जोखिम भरे काम में नियुक्त नहीं किया जाएगा। बाल श्रम का इसमें निषेध किया गया है। चौथा अधिकार देखें तो वह है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, अनुच्छेद 25 से 28 तक। प्रथम इसमें देखें अंतःकरण की स्वतंत्रता, अनुच्छेद 25। व्यक्तियों को अंतःकरण की स्वतंत्रता होगी और किसी भी धर्म को मानने या उसके प्रचार प्रसार की स्वतंत्रता होगी। यह लोक व्यवस्था, सदाचार और स्वास्थ्य के हित में राज्य द्वारा अधिरोपित निर्बंधनों के अधीन, अर्थात राज्य लोक व्यवस्था के, सदाचार के या स्वास्थ्य के हित में इन पर थोड़ा बहुत प्रतिबंध लगा सकता है। दूसरा, धार्मिक मामलों के प्रबंध की स्वतंत्रता, अनुच्छेद 26। धार्मिक प्रयोजनों के लिए संस्थाओं की स्थापना करने के, अपने धर्म विशेष के कार्यों को प्रबंध करने का अधिकार, इसमें धार्मिक मामलों का प्रबंध करने का अधिकार दिया गया है अनुच्छेद 26 के तहत। तीसरा देखें, धर्म के अभिवृद्धि के लिए कर की अदायगी में छूट, जो टैक्स है उसमें छूट दी गई अनुच्छेद 27। राज्य किसी नागरिक को किसी विशिष्ट धर्म या धार्मिक संस्था की अभिवृद्धि या पोषण के लिए करों का संदाय करने के लिए बाध्य नहीं करेगा, तो उन पर टैक्स नहीं लगाएगा। चौथा देखें, धार्मिक स्वतंत्रता के अंतर्गत ही जो है उसमें है शिक्षण संस्थाओं में धार्मिक शिक्षा का निषेध, अनुच्छेद 28। राज्य से वित्त पोषित, जहाँ पे राज्य द्वारा सहायता मिलती हो, ऐसी किसी भी शिक्षण संस्था में कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। तो राज्य द्वारा वित्त पोषित किसी शिक्षण संस्था में कोई धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। यह है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। पांचवा जो है मूल अधिकार वो है संस्कृति व शिक्षा संबंधी अधिकार, अनुच्छेद 29 व 30। प्रथम देखिए, इसमें प्रत्येक व्यक्ति को अपनी भाषा और संस्कृति कायम रखने का तथा उसकी प्रगति का अधिकार है, अनुच्छेद 29। नागरिकों को धर्म, भाषा, लिंग के आधार पर शिक्षण संस्थानों में प्रवेश से रोका नहीं जाएगा। राज्य उस पर उस संप्रदाय की अपनी संस्कृति से भिन्न कोई संस्कृति अधिरोपित नहीं करेगा। तो अपनी संस्कृति को कायम रखने का, उसकी प्रगति करने को उसका अधिकार अनुच्छेद 29 में है। आगे देखिए अनुच्छेद 30 में इसका जो दूसरा भाग है, संस्कृति व शिक्षा संबंधी जो अधिकार है उसका अल्पसंख्यकों को धर्म व भाषा पर आधारित शिक्षण संस्थाओं की स्थापना व प्रबंध करने का अधिकार अनुच्छेद 30। ऐसे समुदाय को अपनी रुचि की शिक्षा संस्थाओं की स्थापना व प्रशासन का अधिकार होगा। तो अल्पसंख्यकों को धर्म व भाषा पर आधारित शिक्षण संस्थाओं की स्थापना व प्रबंध का अधिकार अनुच्छेद 30। तो संस्कृति व शिक्षा संबंधी अधिकार मूल अधिकार पांचवा। छठा और अंतिम जो है मूल अधिकार संवैधानिक उपचारों का अधिकार अनुच्छेद 32। इस अधिकार को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर द्वारा संविधान की आत्मा भी कहा गया है। इसके तहत इस जो है संवैधानिक उपचारों का अधिकार के तहत न्यायपालिका को मूल अधिकारों की रक्षा हेतु पांच प्रकार की रिट या लेख जारी करने का अधिकार दिया गया है। प्रथम, बंदी प्रत्यक्षीकरण लेख, दूसरा परमादेश लेख, तीसरा उत्प्रेषण लेख, चौथा प्रतिषेध लेख और पांचवा अधिकार परीक्षा लेख। तो पांच प्रकार की रिट या प्रलेख जारी करने का न्यायपालिका को सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय को इसमें अधिकार दिया गया है। तो ये था मूल अधिकार। भारतीय संविधान के अंतर्गत जो छह प्रकार के मूल अधिकार हैं उनका और मूल अधिकार का अर्थ क्या है। तो मूल अधिकार इस प्रकार थे। भारतीय संविधान के अंदर मूल अधिकारों की इस प्रकार व्यवस्था की गई है। धन्यवाद।